छत्तीसगढ़ में दूसरे चरण के लिए voting भी शुरू हो गई है। बड़ा सवाल ये, दो हज़ार अठारह का जनादेश दो हज़ार उन्नीस के लिए इसमें संदेश क्या होगा? दूसरे चरण की voting में आपको बता दें बहत्तर सीटों के लिए मतदान हो रहा है। voting के लिए सुरक्षा के कड़े इंतजाम कहा जा रहा है। नब्बे हजार सुरक्षा बलों को तैनात किया गया है। बिंद्रा नवागढ़ विधानसभा के दो मतदान केंद्रों पर सुबह सात से तीन बजे तक voting हो रही है। आपको याद होगा जब नक्सल प्रभावित इलाकों में मतदान हुआ था पहले फेज में, तब भी कुछ इलाकों में कुछ सीटों पर सात से तीन बजे तक voting हुई थी। वैसे आपको बता दें आज पूर्व सी एम अजीत जोगी और उनकी पत्नी रेणु जोगी की किस्मत का फैसला होना है। राज्य के उन्नीस जिलों में मतदान हो रहा है, जिनमें से छह जिले नक्सल प्रभावित बताए जा रहे हैं। छत्तीसगढ़ चुनाव पर लगातार आपको हम ये बड़ी कवरेज Zee News पर दिखा रहे हैं। कई खास मेहमान हमारे साथ, साथ ही मेरे सहयोगी चप्पे चप्पे की, जी हां, सिर्फ कॉन्स्टिट्यूएंसी नहीं, छत्तीसगढ़ में क्या हो रहा है सब कुछ तफसील से आप तक पहुंचा रहे हैं। इन चुनावों को देखा कैसे जाए, इस मतदान को कैसे देखा जाए, और जो दर्शक जिनकी आज कॉन्स्टिट्यूएंसीज में voting हो रही है, हम उनसे भी रिक्वेस्ट कर रहे हैं, अपील कर रहे हैं, पहले मतदान और फिर जलपान। तो रुक कीजिए अपने अपने voting booth का, polling booth का और मतदान का इस्तेमाल कीजिए। यही आपकी और हमारी ताकत है। कई खास मेहमान हमारे साथ हैं। हमारे साथ BJP की नेता प्रिया शर्मा हैं, हमारे साथ शांतनु गुप्ता हैं, पॉलिटिकल एनालिस्ट हैं, और हमारे साथ सीनियर जर्नलिस्ट वरिष्ठ पत्रकार टी आर रामचंद्रन साहब हैं। प्रिया शर्मा, मैं शुरुआत आप ही के साथ करना चाहती हूँ। बड़ा दिन आपके लिए, पिछली बार तैंतालीस तैंतालीस सीटें इन बहत्तर में से BJP के पास थी और इसीलिए मैं कह रही हूं आज ये BJP का इम्तिहान है।
मुझे नहीं लगता कि ये BJP का इम्तिहान है। B J P has proved itself again and again. तो मुझे लगता है कि ये हम फिर से जीतेंगे। जो पंद्रह साल हमारे बेमिसाल रहे हैं उसको हम कंटिन्यू करेंगे। मैं ये कहना चाहती हूँ, Congress पार्टी हम पर बार बार एलिगेशन लगाती है, लेकिन क्या Congress पार्टी को ये नजर नहीं आता कि जब Congress पार्टी को ये जिम्मेदारी दी गई थी कि राज्य की बागडोर संभालें, तो उन्होंने कितने रुपए दिए थे वित्त आयोग के तहत? उन्होंने दिए अड़तालीस करोड़ अड़तालीस हजार करोड़ रुपए, और हमने दिए तीन गुना ज्यादा जब हमारी सरकार आती है। दो हज़ार आठ से अगर आप देख लें आंकड़े, और मैं आंकड़े इसलिए बता रही हूं क्योंकि आंकड़े जो है उनसे सबसे ज्यादा Congress पार्टी डरती है। दो हज़ार आठ से अगर आप देख लें तो ये एक ऐसा राज्य रहा है जहां जीरो परसेंट कटौती रही है बिजली की, और ये परफॉर्मेंस हमने बार बार दिया हुआ है। तो Congress पार्टी अगर आज कह रही है कि वो अगर किसानों का मुद्दा उठाती है, बाकी का मुद्दा उठाती है, मुझे लगता है उन्हें शर्म आनी चाहिए इस बात की। हमने पहुंचाया एक गरीब के प्लेट में खाना, एक गरीब माँ के चूल्हे तक चूल्हे से उसको छुटकारा दे करके हमने उसको गैस कनेक्शन दिया। और Congress पार्टी क्या कर रही है, उन लोगों के साथ उन लोगों के साथ खड़ी हुई है जो एक माँ से उसका बच्चा छीन लेते हैं।
ठीक
तो मुझे लगता है कि Congress पार्टी को अब जवाबदेही उसकी बनती है, जबकि वो पंद्रह साल से रही भी नहीं है राज, राज्य में, फिर भी बार बार जिन लोगों के साथ वो खड़ी हुई नजर आती है, अब उसकी जवाबदेही बन रही है।
ठीक है ठीक है ठीक है। विवेक विवेक श्रीवास्तव भी हमारे साथ जुड़ गए, सी पी आई से हैं। second phase की आज कह लीजिए फाइनल फेज की पोलिंग है छत्तीसगढ़ में।
जी
विवेक श्रीवास्तव, आप कैसे देख रहे हैं इस पोलिंग को? कहीं ना कहीं लगातार हम इस बात को दोहरा रहे हैं, दो हज़ार अठारह का जनादेश होगा लेकिन संदेश दो हज़ार उन्नीस के लिए।
जी देखिए हाँ जी देखिए, सबसे पहली बात यह है कि इन्होंने अभी जस्ट ये कहा कि पंद्रह साल बेमिसाल, पंद्रह साल में ये लोग नक्सलिज्म को कंट्रोल करने में फेल हुए हैं। इनकी इकोनॉमिक पॉलिसीज, इनकी police, they have not been able to control Naxalism.
और आप आज भी उसका समर्थन करते हैं। अरे आपने जिस तरीके का बीज बोया है उसको बहुत समय लगेगा खत्म करते करते, और बार बार आप ही हैं जो उसके बीच में खड़े हो जाते हैं जब कोई आवाज
किसका? नहीं नहीं, they have not. Let me speak, let me speak. पहले मुझे बोलने दीजिए, आप प्लीज पहले बोलने का मौका दीजिए, पहले सुनिए।
प्रिया, ठीक ठीक ठीक, विवेक आप बात कीजिए।
नहीं तो ऐसी गलत बात वो
आप फेल
प्रिया शर्मा, प्रिया
कहेंगे, ऐसी
हुए हैं। दूसरी बात, दो
शर्मा प्लीज। नहीं
गलत बात कह रहे
दिन
नहीं नहीं, good
हैं वो।
पहले, एक मिनट एक minute एक मिनट, दो दिन पहले राजनाथ सिंह ने या दो दिन पहले राजनाथ सिंह ने अजीत जोगी को फीलर्स भेजे हैं, या दो दिन पहले राजनाथ सिंह ने अजीत जोगी को फीलर्स भेजे हैं that you please join us out, because the writing जो वॉल के ऊपर है वो बहुत क्लियर है, BJP is losing.
morning, it's good morning time, please, people are waking up, please. ठीक जी विवेक, बात पूरी करें।
इस बार बहुत से चेंजेस आए हैं जो मैं आपको बताऊं। फॉर एग्जांपल, इसके अंदर दस सीटें जो हैं वो आपकी अनुसूचित जाति की रिजर्व्ड हैं, उनतीस सीटें आपकी अनुसूचित जनजाति की रिजर्व्ड हैं जो कि अजीत जोगी के फ्रंट के साथ हैं इस बार। और ये बहुत, और सतनामी समाज एक है जिसकी जो मैंने जो पत्रकारों से बात करी वहां के, तो वहां पे सतनामी समाज एक है जिसने लास्ट टाइम BJP को सपोर्ट दिया था, वो डिसइल्यूजन्ड है, उनका प्रेजेंस इक्कीस सीटों में है, they are also moving out. तो इन ऑल प्रोबेबिलिटी ये कर्नाटका का रिपीट हो सकता है, क्योंकि ये लोग वहां पे Law&Order को, नक्सलिज्म को नहीं कंट्रोल कर पाए।
ठीक है
This is my opinion. तो
बीज बोते
ठीक है ठीक
मेरे हिसाब से तो इस बार एक
हैं आप।
ठीक है,
BJP का वो है। और हम ये अपील, और ये मैं अच्छा एक और बात एक और बात मैं आपके चैनल को कॉन्ग्रेचुलेट करूंगा कि आपने सुबह सुबह एक अपील करी।
जल्दी विवेक, मेरे पास और भी पैनलिस्ट।
मैं आपके चैनल को कॉन्ग्रेचुलेट करूंगा कि सुबह सुबह आपने एक अच्छी अपील करी कि एक शांतिपूर्ण मतदान हो और जलपान के पहले लोग मतदान करें, उसके लिए मैं आपको बधाई दूंगा।
शुक्रिया विवेक। हमारा चैनल रिस्पॉन्सिबल चैनल है और हमारी कोशिश यही होती है कि लोकतंत्र सब पर भारी पड़े, चाहे वो सियासत हो या देश के विरोधी हो।
बिल्कुल
यही कोशिश हम Zee News के माध्यम से लगातार करते हैं। शांतनु गुप्ता, कैसे देख रहे हैं आज के टेस्ट को?
जी।
आ, जी अदिति अदिति विवेक जी ने कहा कि नक्सलिज्म काबू नहीं कर पाए हैं, जबकि तथ्य बिल्कुल उल्टे हैं। छत्तीसगढ़ में नहीं और नक्सल प्रभावित क्षेत्रों में भी चवालीस डिस्ट्रिक्ट जो हैं, चवालीस जिले जो हैं, चौवालीस जिले जो हाईली माओइस्ट इन्फ्लेटेड थे उससे ड्रॉप हो गए हैं उस लिस्ट से।
तो ये बहुत बड़ा बहुत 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 बड़ी जीत है सरकार की, सेंट्रल गवर्नमेंट की भी और स्टेट गवर्नमेंट की भी, कि नक्सल पहली बार बल्कि आज़ादी के बाद नक्सलाबाद पे इतना बड़ा काबू पाया गया है। और आप एक से एक स्टोरी पढ़ सकते हैं। देखिए, पांच क्षेत्र माने जाते हैं, रायपुर, दुर्ग, बस्तर, सरगुजा और बिलासपुर। जो आज मजे की बात है, बिलासपुर में भी आज चुनाव है, जहां पे अजीत जोगी फैक्टर आ सकता है। और जो मेरी पत्रकारों से बात हुई, जो अगर अजीत जोगी वोट काटेंगे, क्योंकि वो अब तक Congress में थे, कुछ महीने तक पहले Congress में थे, तो वो जो वोट काटेंगे वो Congress का वोट काटेंगे। तो इस बार तो बल्कि जो मेरा मेरा मानना है, जो मेरा आकलन है कि भाजपा की सीट
ठीक है,
नहीं नहीं, वो BJP का भी कटेगा।
और बढ़ जाएंगी, आ, क्योंकि ये जो जो काटू फैक्टर है आ, ये भाजपा के पक्ष में जाएगा।
अगर आप
ठीक है। टी आर रामचंद्रन साहब जी,
आखिरी बात यह है कि हमने पहले फेज में देखा जहां पे नक्सल क्षेत्र थे उनमें भी छिहत्तर परसेंट छिहत्तर परसेंट voting हुई। आज आज अच्छी voting की उम्मीद है।
ठीक है। टी आर रामचंद्रन साहब, बार बार, और मैं अपने पैनलिस्ट से भी कह रही हूं कि हम इसे दो हज़ार उन्नीस से जोड़कर ना देखें, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। आप आज जो voting हो रही है उसमें किस तरह के संकेत दो हज़ार उन्नीस के लिए देख रहे हैं?
देखिए, आज जो बहत्तर सीट में voting हो रही है उसमें पिछली बार BJP को चवालीस सीट मिले थे और आज की जो voting है वो बहुत क्रूशियल है, क्योंकि इसमें एक थर्ड एलिमेंट आया है, वो है जोगी की पार्टी और मायावती की बी एस पी मिलके लड़ रहे हैं। और कुछ क्षेत्र में ऐसे हैं जहां पर जोगी और मायावती के नुमाइंदे जो खड़े हैं वो Congress के वोट शायद काट सकते हैं, तो थोड़ा बहुत एडवांटेज औरों को मिल सकता है, खासकर BJP को। बट आखिरकार हमको ये नहीं भूलना चाहिए कि पंद्रह साल के राज के बाद किसी भी राजनीतिक दल के खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी ज़रूर रहेगी और छत्तीसगढ़ में ये बहुत साफ उभर के नज़र आ रहा है। कई फ्रंट्स पे, फार्मर्स के फ्रंट पे बड़ी नाराज़गी है, एम्प्लॉयमेंट के नॉन जनरेशन ऑफ एम्प्लॉयमेंट के खिलाफ आक्रोश है। आखिरकार ज़रूर कुछ तो काम Raman Singh सरकार ने की है वहाँ लोगों के लिए, पर ये आक्रोश भी हमको भूलना नहीं चाहिए। और नुकसान ये जोगी और मायावती के गठबंधन ज़्यादातर मेरे ख्याल में Congress को पहुंचेगा।
हम्म और आप इस फाइट को महागठबंधन के लिहाज से भी अहम देख रहे हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं आप लगातार मायावती का जिक्र कर रहे हैं, अजीत जोगी का जिक्र कर रहे हैं। मैं यहां पर महागठबंधन की बात करना चाहती हूं, बार बार दोहरा रही हूं, ये इलेक्शंस दो हज़ार उन्नीस के लिए क्या संदेश देंगे? और बड़ी बात ये हो जाती है महागठबंधन में किसके पास कितनी बार्गेनिंग पावर होगी, वो ये इलेक्शंस डिसाइड करेंगे। और सिर्फ छत्तीसगढ़ नहीं, मैं सभी स्टेट्स की बात कर रही हूं।
रामचंद्रन साहब।
हाँ देखिए, इसका जो भी नतीजा निकलेगा इन पांच राज्यों का, खासकर जो तीन हिंदी बेल्ट में हैं, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और राजस्थान, इसका असर ज़रूर आने वाले जनरल इलेक्शन में पड़ेगा, इसकी कोई दो राय नहीं है। कई लोगों ने इस इलेक्शन को सेमीफाइनल भी डिक्लेयर किया है। पर देखिए, आखिरकार जितने सीटें BJP को सिर्फ हिंदी बेल्ट से पिछली बार मिली दो हज़ार चौदह में, वो शायद वो BJP उनको रख नहीं सकता इस बार, उनको कहीं ना कहीं इसमें थोड़ा नुकसान ज़रूर होगा। पर रियल क्वेश्चन ये है कि अगर उनको नुकसान हुआ तो वो नुकसान कहाँ से पूरा करेंगे, क्योंकि उनकी जो स्थिति दक्षिण में है, जहाँ पर एक सौ उनतीस सीटें हैं, वो तो वहाँ पर सबको मालूम है कि उनकी ज़्यादा पकड़ नहीं है।
ठीक है, ठीक ठीक
हाँ।
ठीक सर, हमारे साथ राधिका खेड़ा भी जुड़ गई है Congress पार्टी की तरफ से। राधिका, गंगा मैया की सौगंध रंग लाएगी, सत्ता में वापसी हो जाएगी Congress पार्टी की?
जी देखिए, जो छत्तीसगढ़ की स्थिति है इस समय, पंद्रह साल के भाजपा के शासन के बाद, Raman Singh के शासन के बाद, जिस शासन ने सिर्फ उस वहां की जनता की पीठ पे छुरा भोंका, वहां का किसान किसान हताश और निराश था। और आज की जो स्थिति है वहां पे, एक महीने से ऑलमोस्ट पंद्रह दिन से अब वो किसान वहां पे अपना धान नहीं बेच रहा है। किसान वहां पे कह रहा है हम धान नहीं बेचेंगे, जब नई सरकार आएगी ग्यारह तारीख के बाद फिर हम अपना धान बेचेंगे, क्योंकि हमारे को उसका मूल्य ढंग से मिलता नहीं है। वादा किया हुआ दो साल का तीन साल का बोनस अभी तक मिला, मिला नहीं है। लेकिन Congress की सरकार, चाहे वो कर्नाटक में थी या पंजाब में थी, किसानों को किया हुआ, अन्नदाता को किया हुआ अपना वादा पूरा किया। चाहे वहां की बेटियां हैं, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ पे जो सरकार सेंटर में भी बनी थी, वो वहां पे भी उन्होंने धोखा दिया।
ठीक है
पढ़ाई के नाम पे आधे से ज्यादा सेंटर का अलॉटेड बजट नहीं मिलता। तो वहां की जो जनता है, पंद्रह साल उन्होंने बखूबी मौका दिया Raman Singh को, और बार बार पंद्रह साल में वहां पे सिर्फ जनता का विनाश हुआ और Raman Singh के परिवार का विकास हुआ। और इस बार सब कुछ पलटेगा।
ठीक है, आप कह रही हैं इस बार सब कुछ पलटेगा, लेकिन प्रिया शर्मा, मोदी वेव कितनी है वहां पर, कौन भारी है? प्रधानमंत्री मोदी भारी है Raman Singh पर या Raman Singh प्रधानमंत्री मोदी को आउटशाइन करते हैं?
देखिए, ऐसी कोई बात ही नहीं है। ये कंपटीशन तो आप जो बना रही हैं इसका कोई तुक नहीं बनता। मोदी जी हमारे सर्वोच्च लीडर हैं, तो उनका फैक्टर तो हर जगह रहता है।
अच्छा, तो ये बताइए किसका इम्तिहान है?
लेकिन आप ये
ये प्रधानमंत्री मोदी का इम्तिहान है कि Raman Singh का इम्तिहान है? मैं आपसे ऐसे पूछ लेती हूँ।
ये ये इम्तिहान किसी का नहीं है, ये विश्वास का वोट होगा, ये विश्वास जनता जताएगी वापस, ये कोई इम्तिहान नहीं हो रहा।
अच्छा, तो आप ये कह रही है मुझसे कि दो हज़ार उन्नीस के लिए कोई संदेश नहीं है आपके हिसाब से इन, इन रिजल्ट्स में?
ये देखिए, दो हज़ार उन्नीस के लिए आप हमेशा बनाते हैं कि अगर हमारी सरकार हार रही है कहीं या कुछ है तो आपको आप बना देते हैं कि उसको दो हज़ार उन्नीस के खिलाफ, कहीं जीत जाते हैं तो बिल्कुल चुप बैठ जाते हैं। ऐसा नहीं होता। ये वहाँ का लोकल इलेक्शन है, स्टेट का इलेक्शन है, जहाँ पर लोग अब जब पंद्रह साल उन्होंने दिखाया है पूरा। और रमन Raman Singh जी जो हैं वो वैसे ही बहुत लोकप्रिय नेता हैं, उनकी साख पर कोई बट्टा नहीं लगने वाला, वो बखूबी जीतेंगे।
जब नेताओं के इम्तिहान की बात आती है, अपने दर्शकों से कहना चाहती हूँ, तो पार्टियां जो हैं बहुत संभल संभल कर बोलना शुरू कर देती है। राधिका खेड़ा, राधिका खेड़ा, राहुल गांधी का इम्तिहान है कि नहीं?
ये संभलने की बात नहीं, ये सत्य लीजिए आप।
नहीं,
दो हज़ार उन्नीस से पहले तो समझ लीजिए आखिरी इम्तिहान है उनका।
देखिए राहुल गांधी जी, देखिए आपने जो सवाल भाजपा की हमारी मित्र से पूछा था उसका जवाब पहले मैं आपको दे दूं। मैं वहां पे डेढ़ महीना थी और वहां पे हर होर्डिंग हो या हर पोस्टर हो, वहां पे मोदी जी गायब थे। और भाजपा जो है उसकी चाल चरित्र चेहरा ये है, जीत है तो नरेंद्र मोदी जी की है, हार है तो वहां के स्टेट लीडर की है। तो हार तो वो पहले ही मान चुके हैं। और जब आती है Raman Singh जी की बात, ये बहुत बखूबी सी बता रही थी कि Raman Singh जी कितने लोकप्रिय नेता है, लेकिन मैडम मैं आपको बता दूं Raman Singh जी इतने लोकप्रिय नेता है कि उनके खुद के जिले में आज ग्यारह हजार लड़कियां स्कूल नहीं जा पा रही। वो इतने लोकप्रिय नेता है कि खुद के जिले उनका आज नक्सल प्रभावित हो गया है।
ठीक ठीक ठीक
वो इतने लोकप्रिय नेता है कि सैंतीस हज़ार से ज्यादा महिलाएं छत्तीसगढ़ की गायब हैं। तो उनकी
ठीक ठीक
आप
लोकप्रियता वहां पे
राधिका राधिका मैं
आपकी सरकार,
कितनी है वो पूरा प्रदेश जानता है।
एक सेकंड, प्रिया शर्मा आप बाद में
आपकी पार्टी नहीं, मुझे
पंद्रह साल जब
काउंटर कीजिएगा।
बोल लेने दीजिए।
जी
आपकी पार्टी तो ऐसी है जो जा करके फील्ड में ये वादा करती है लोगों से कि अगर आपकी सरकार आती है तो फूड प्रोसेसिंग यूनिट लगाएंगे, लेकिन एक महिला छत्तीसगढ़ से अगर वही अपनी स्टोरी सक्सेस की शेयर करती है प्रधानमंत्री से, तो आपकी सोशल मीडिया क्या करती है, उसका मखौल उड़ाती है। तो आप तो अपने ही वादों पर आप उसको इंप्लीमेंट क्या करेंगे, सरकार आने के बाद क्या इंप्लीमेंट करेंगे, आप तो पहले ही मजाक उड़ाने लगते हैं।
आपको याद होगा अगर आपको याद होगा अगर कि जिन किसानों से जिन किसानों से मोदी जी ने चर्चा करी थी वही किसानों ने बाद में आके ऐसे ही न्यूज चैनल्स में बताया था कि हमारे को तो बोला गया था, अधिकारी आए थे, बोला था ये जाके बोल दीजिए, हमें कुछ नहीं बोला।
साढ़े तेरह लाख लोगों को बीमा, फसल बीमा योजना मिला है, साढ़े तेरह लाख। आप अपने किसी एक स्टेट का ऐसा उदाहरण दे दीजिए।
क्या आप ये बात डिनाई कर रही है कि वहां पे थर्टी सेवन थाउजेंड महिलाएं गायब हैं?
वैसे ही तो आपके पास स्टेट नहीं बचे जहां पर
क्या आप डिनाई कर रही है कि ग्यारह
प्रिया
आपका राज्य हो,
हजार लड़कियां वहां स्कूल नहीं जा
शर्मा, राधिका खेड़ा प्लीज,
आपका कोई
पा रही?
प्रिया
राज्य नहीं बचा वैसा,
क्या आप डिनाई कर रही है कि तीन हजार स्कूल वहां बंद
शर्मा, राधिका खेड़ा, ये सुबह
लेकिन जहां बचे
हो गए?
सुबह
क्या आप डिनाई कर
हुए हैं वहां का
हम
रही है
आंकड़ा आप ले आइए।
voting डिस्कस कर रहे हैं।
Raman Singh के बेटे का पनामा पेपर्स में नाम नहीं है?
प्रिया शर्मा, प्रिया शर्मा, राधिका खेड़ा, ठीक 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 मैम, ठीक, ये बात आपको जनता को समझानी है मैम, ये बात
क्या आप डिनाई कर रही है छत्तीस हजार करोड़ का पीडीएस स्कैम नहीं हुआ है?
स्कैम की तो बात Congress ना करे,
please Priya Sharma please प्लीज, सुबह सुबह आवाज ऊंची नहीं करना चाहती मैं, आप लोगों से आराम से बात कर रही हूँ।
जनता तो समझ चुकी है, इस बार अब की बार हवा बदल चुकी है।
हमारे मित्र कर रही हैं, मैं तो उनको बस आंकड़े बता रही हूं।
आप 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 प्रिया शर्मा, ठीक है ठीक है ठीक है, मैं जरा सवालों का, मैडम खेड़ा मैडम आपसे मैंने ये पूछा, आपने BJP का तो जवाब दिया, BJP की स्पोक्स पर्सन आप नहीं है। मैंने आपसे राहुल गांधी को लेकर सवाल पूछा, आपने कहा BJP जीत का सेहरा प्रधानमंत्री मोदी के सिर बांध देती है और हार स्टेट लीडर के सर पर। Congress पार्टी क्या जीत का हार का ठीकरा किस पर फोड़ेगी, मैं आपसे ये पूछ रही हूँ। राहुल गांधी को लेकर जवाब दीजिए ना मैम आप।
देखिए, जब हार होनी नहीं है, ये एक ऐसा सवाल आपने पूछा है जो चीज होनी नहीं है, और जो चीज होनी नहीं है उसका कोई जवाब नहीं होता।
मैम आप बस इतना बता दीजिए किसकी जिम्मेदारी होगी, आप सिर्फ इतना बता दीजिए किसकी जिम्मेदारी।
तो जवाब मैं आपको जवाब दे रही हूँ, सरकार तो Congress ही बना रही है, चाहे वो मध्य प्रदेश हो, छत्तीसगढ़ हो, राजस्थान हो। और जब ग्यारह तारीख को चुनाव के नतीजे आएंगे, उम्मीद करती हूँ आप मुझे अपनी शो पे बुलाएंगे और यही हम चर्चा कर रहे होंगे, क्योंकि एक सौ एक परसेंट सरकार वहां Congress पार्टी की बन रही है।
ठीक है मैम, तो यानी कुल मिलाकर जवाबदेही राहुल गांधी की है ना, कुल मिलाकर जवाबदेही, जिम्मेदारी, सेहरा भी और ठीकरा भी राहुल गांधी के सिर फूटेगा।
वहां का चाहे किसान हो, युवा हो जो बेरोजगार है, महिलाएं हो जो उत्पीड़ित है, सब परेशान है। अरे बोल तो दिया, राहुल गांधी जी के नेतृत्व में हम वहां पे सरकार बनाने जा रहे हैं।
ठीक ठीक मैम, उस दिन अगर आप जीतेंगी तो
जब हार ही नहीं है तो जो चीज
और अगर ना बनाए
क्रेडिट मिल जाएगा राहुल गांधी को।
होनी नहीं है उसका कोई जवाब नहीं है।
मैं तो ये कह रही हूं, जब अगर जीतेंगे तो राहुल गांधी क्रेडिट ले लेंगे, हारेंगे तब की बात कर रही थी मैं। ठीक है, विवेक श्रीवास्तव, महागठबंधन के लिहाज से बड़ा है ये जो एक कोशिश हो रही है।
जी देखिए, सबसे हाँ बिल्कुल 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 इसके पूरे संकेत आ रहे हैं। जैसा मैंने भी आपको बताया भी था कि भारतीय जनता पार्टी की तरफ से राजनाथ सिंह खुद अजीत जोगी और जो दूसरा फ्रंट बना है चुनाव वाला उसको अप्रोच कर रहे हैं, क्योंकि एक फियर फैक्टर है BJP के अंदर कि किसी भी तरीके से फिर से कर्नाटका वाली कहानी ना हो जाए और महागठबंधन बने। और इस बात को जब आपने दो हज़ार उन्नीस की बात करी तो let me be very clear, जैसा अभी उन्होंने बताया एक पत्रकार ने कि वहां पर मोदी का कोई भी पोस्टर नहीं है, सारा इलेक्शन कैंपेन में मोदी को बाहर रखा गया है because he has become so controversial, और Raman Singh उसको लड़ने की कोशिश कर रहे हैं और इनकी हार निश्चित है। तो निन्यानवे परसेंट देखिए, अगर हम स्टडी करें इस वक्त भी कोई भी पार्टी रूल करती है, B J P is not a government in majority, वो लोकसभा में सीटों के हिसाब से मेजॉरिटी में है, लेकिन अगर वोटों की टोटल संख्या आप करेंगी तो रूलिंग कोalition जो इस वक्त एन डी ए का है उसके पास तीस प्लस परसेंट वोट ही है, चालीस की भी को भी क्रॉस नहीं करा एक तरीके से। तो अगर यानी कि जो मूड ऑफ the nation है वो एक्चुअली इनके खिलाफ है। साठ परसेंट वोट लगभग ऐसे हैं इस देश के जो मोदी के समर्थन में नहीं है, लेकिन वो सब बढ़ जाते हैं। तो इसलिए महागठबंधन की जो राजनीति है, जो कोalition की राजनीति है,
ये तो आपकी मनगढ़ंत कहानी है।
विवेक श्रीवास्तव साहब, कम
रीजनल पार्टीज की ना
सुबह सुबह
से कम जनादेश को लेकर तो denial में मत रहिए sir, जनादेश को लेकर तो डिनाइल में मत रहिए सर, प्लीज।
नहीं मनकर नहीं, what is the vote percentage of Modi government?
सुबह
जो
Modi नहीं नहीं मोदी गवर्नमेंट
सुबह
जनादेश है जिसके भी पक्ष में आए, वो जिसके भी पक्ष में आए, जनता
की तो, नहीं नहीं क्यों मोदी की आप बताइए ना
सुबह सुबह हैप्पी गुड
जनार्दन है,
एज एन
मॉर्निंग बोलने का तरीका
उसका सम्मान करना होगा।
एंकर आप जी
आपका बड़ा निराला है विवेक जी।
जिसका भी जिसके भी पक्ष में आए, जिसके भी अगेंस्ट आए, जो भी फैसला आए उसका सम्मान होना चाहिए, क्योंकि जनता जनार्दन है और यकीन मानिए वो सब कुछ जानती है।
नहीं बिल्कुल नहीं, नहीं वो तो सम्मान करना चाहिए, लेकिन I am just saying नहीं नहीं बिल्कुल जनता का सम्मान होना चाहिए।
ठीक है, ठीक ठीक sir, ठीक है, ठीक। भाई ये तो महागठबंधन का भी इम्तिहान है, किसके पास कितनी बार्गेनिंग पावर होगी, कौन किस स्थिति में होगा उस महागठबंधन में, ये इलेक्शंस उस पर उस उसकी दशा और दिशा डिसाइड करेंगे।
हाँ।
इससे इस समय भले ही सियासी दल इंकार करें, नकारने की कोशिश करें, लेकिन हम और आप सब समझते हैं उसका असर हम देखेंगे। शांतनु गुप्ता, इलेक्शंस कहीं भी हो, ऐसा हो नहीं सकता कि इस लड़ाई को प्रधानमंत्री मोदी वर्सेस राहुल गांधी ना देखा जाए।
हाँ अदिति,
दोनों का दो हज़ार उन्नीस से पहले ये इम्तिहान है और उम्मीद करती हूं क्योंकि यहां पर सियासी दल जो है वो तो अपने अपने नेता का बचाव करते हैं, आप थोड़ी सी न्यूट्रल राय रखेंगे यहां पर।
जी आदित्य, और देख जी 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 मेरे ख्याल से मेरे ख्याल से जब भी कोई स्टेट में चुनाव होता है तो उसमें सेंट्रल लीडरशिप और स्टेट लीडरशिप दोनों का स्टेक होता है।
जी
जितनी स्कीम्स भी होती हैं उसमें सेंट्रल की बहुत सारी स्कीम्स होती हैं और उसमें स्टेट की बहुत सारी स्कीम्स होती हैं। जहां हमने नक्सल नक्सलवाद की बात करी उसमें डायरेक्टली होम मिनिस्ट्री का स्टेक है पूरा। तो I think आपने ठीक कहा, पार्टियां अपने नेताओं का बचाव करेंगी, लेकिन ये भाजपा के लिए पॉजिटिव ही जाएगा, क्योंकि देखिए नक्सलवाद होता क्यों है? नक्सलवाद की मूल जड़ है कि स्कीम्स वहां नहीं पहुंच पाती है, डेवलपमेंट वहां नहीं पहुंच पाता है। और जो जैम ट्रिनिटी है, जनधन, आधार और मोबाइल फोन, इनके थ्रू बहुत सारी स्कीमें बहुत पहुंचने लगी हैं अब। तो उसी और उसी ने नक्सलवाद को खत्म करने की खत्म करने का कदम रखा है। जहां तक महागठबंधन की बात है, हमने कर्नाटका के मंच पे देखा था कि महागठबंधन एक आर्टिफिशियल रूप से सामने आया था, तो वो एक पहला पहला पड़ाव था कि महागठबंधन शुरू हो सकता है। लेकिन छत्तीसगढ़ ने उस भ्रम को तोड़ दिया कि ये महागठबंधन केवल सीटों की लेन देन है और जहां सीटें नहीं मिली वहां ये लोग अलग हो जाएंगे। तो एक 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 तरह की वो सीटों की लड़ाई लड़ाई रहेगी महागठबंधन में, जो हमने सबसे पहले छत्तीसगढ़ मध्य प्रदेश में देख ली कि किस तरह से मायावती एकदम अलग हुई जहां उन्हें सीटें नहीं मिली। और यही जब बड़े बड़े रूप में होगा, जब पाँच सौ चालीस लोकसभा की सीटों पर होगा, तो ये ये बंदरबांट और बढ़ जाएगी।
ठीक,
तो पता लग गया है कि ये ये एक अपॉर्चुनिटी की लड़ाई है केवल, और महागठबंधन किस तरह से ताश के पत्तों की तरह बिखर।
बिल्कुल। इस समय हम आपको छत्तीसगढ़ के रायपुर लेकर चल रहे हैं। मेरे सहयोगी विक्रम दास वहां से जुड़ रहे हैं आपको ग्राउंड रियलिटी बताने के लिए, जमीनी हकीकत बताने के लिए। कितना उत्साह विक्रम, क्या चल रहा है, क्या कह रहा है वोटर?
देखिए, पूरा रायपुर में चार केंद्र है और यहाँ पे पूरा फेस्टिव मूड दिखाई दे रहा है। लेकिन सुबह आठ बजे से मतदान शुरू हो गया है, लेकिन फिर भी कुछ प्रॉब्लम्स आ रहा है, कोई दिक्कत आ रहा है वोट देने में। हम एकदम लाइव चला जाएंगे वोटर्स के पास और पूछेंगे क्या तकलीफ हुआ है, क्या आप वोट दे पाए हैं?
नहीं दे पाए हैं।
आप वोट देने गए थे, क्या हुआ फिर?
वोट देने गए थे तो मशीन खराब है और हम लोग सुबह से आए हैं यहाँ पे, सब काम छोड़ के, बच्चे लोग को छोड़ के आए हैं, फिर भी अभी तक मशीन बंद है। तो हम लोग कितना टाइम वहाँ पर लाइन लगेंगे? घर का भी तो काम देखना पड़ेगा।
तो फिर तो आप लोग अभी क्या बोल रहा है प्रिसाइडिंग ऑफिसर, क्या बोल रहा है?
अभी टाइम लगेगा, एक घंटा भी लग सकता है, दो घंटा भी लग सकता है, कितना टाइम लगेगा? तो हम यहाँ पे लाइन में थोड़े खड़े रहेंगे।
फिर उसके बाद आप वोट देने आओगे?
आएंगे क्यों आएंगे दोबारा, क्यों अपने काम छोड़ के आएंगे? घर का भी तो काम देखना पड़ेगा।
आप समझ रहे हैं, हम जिस बूथ के सामने खड़े हैं रायपुर ग्रामीण में, वहां पे एक सौ इक्यानवे नंबर जो बूथ है वहां पे ईवीएम खराब होने की वजह से जो वोटर्स है वो लोग लौट जा रहे हैं और वो लोग बहुत सारी दिक्कत के सामना सामनी हो रहा है। और यहाँ पे जो बात है एक बड़ी मुद्दा है, क्योंकि भाजपा और Congress का एक बड़ा फाइट होने वाला है यहाँ पे, क्योंकि ये चार केंद्र में रायपुर सिटी में यही एक केंद्र है जहाँ पे दो हज़ार तेरह साल में Congress जयी हुआ था, Congress को जीत मिली थी। अब Congress ये सीट अपना रिटेन कर सकता है कि ये सीट भाजपा में चला जाए, वो तो ग्यारह दिसंबर बोलेगा। लेकिन बहुत सारे मुद्दे हैं जिस मुद्दे को दिमाग में लेके यहाँ का वोटर्स लोग वोट देने आए हैं। मैं एकदम लाइव उनके पास जाऊंगा। आप लोग वोट देने आए हैं, कौन कौन सा मुद्दा दिमाग में लेकर आप लोग वोट देने आए हैं आज?
हम मुद्दा लेकर आए हैं कि यहाँ सरकार का बदलाव हो और यहाँ मतदान बहुत शांतिपूर्ण हो, ये हम चाहते हैं। और हमारे साथ में जो वोटर आए हैं, EVM machine जो है एक सौ इक्यानवे खराब हो गया है, एक सौ बानवे भी खराब हो गया है। ऐसा ये शासन का जो रवैया है, कहीं भी ऐसी बस्तर में भी चुनाव हुआ तो वहाँ भी EVM machine खराब था।
बिल्कुल बिल्कुल विक्रम।
ये ऐसा क्या voting करा रहे हैं कि ये उनका दलाल है?
एक बार आपसे हम बात करने आएंगे, कौन सा कौन सा मुद्दा लेके आज वोट, कौन सा कौन सा मुद्दा लेके,
जी जी ठीक ठीक
और ऐसा ही मुद्दा बताइए ना।
बोलिए
देखिए सर, एक तो पंद्रह पंद्रह लाख वाला मुद्दा तो आज तक फैली हो गया इनका।
विक्रम आएंगे आपके पास।
बोलिए।
ठीक विक्रम आगे आएंगे आपके पास, लेकिन वोटर्स को जाहिर तौर पर परेशानी हो रही है। बड़ी बात, अगर आपने उन तस्वीरों को ध्यान से देखा हो, बड़ी संख्या उन तस्वीरों में महिलाओं की है। बताने के लिए काफी है कि महिलाएं अपने मताधिकार को लेकर कितनी जागरूक हो रही हैं, और बावजूद इसके कि छोटे छोटे बच्चे हैं, जैसा कि आपने महिला वोटर को कहते हुए भी सुना, आई हैं, लेकिन जब ईवीएम की मशीन से दो चार होना पड़ता है तो इन लोगों के उत्साह पर, जोश पर, जो एक खुशी होती है अपने मताधिकार के इस्तेमाल करने को लेकर, उस पर जाहिर तौर पर असर पड़ता है। प्रिया शर्मा।
देखिए, ये तो अच्छी बात है कि इतने जागरूक हो रहे हैं वोटर, आ रहे हैं सुबह सुबह से लाइन सुबह से लाइन में लगे हुए हैं। ये आ, मैं उनकी तकलीफ समझ सकती हूँ, कई बार दिक्कत आ जाती है, टेक्निकल फॉल्ट्स होते हैं बहुत सारी चीज़ों का, लेकिन इन सबको आराम से अगर हम फिक्स नहीं करें तो फिर दस बवाला और भी मचता है। तो अच्छा बात अच्छी बात है कि अगर समय लेकर के उसको सबके सहमति के अनुसार अगर सब कुछ सबको ठीक लगता है कि हाँ सब कुछ फिक्स हो गया है, तब मतदान शुरू हो। हाँ, ये तकलीफ ज़रूर है, ये मैं उनसे इस बात से पूरे तरीके से उनसे I have my I empathise.
ठीक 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 टी आर रामचंद्रन साहब, टी आर रामचंद्रन साहब, इस डिबेट को अब आगे बढ़ाना चाहती हूं। बार बार दो हज़ार अठारह में इलेक्शन और दो हज़ार उन्नीस का जिक्र ना किया जाए ऐसा हो नहीं सकता है। कहीं ना कहीं आज ये बात तो साफ है, जो भी नतीजे आएंगे, कोई भी पार्टी जीते, BJP जीते, Congress जीते, कोई भी जीते, लेकिन दो हज़ार उन्नीस से पहले कैसे दो हज़ार उन्नीस लड़ा जाएगा वो तो इन्हीं इलेक्शन से डिसाइड हो जाएगा।
देखिए, हाँ, इनके जो रिजल्ट्स आएंगे वो उनका असर ज़रूर आने वाले जनरल इलेक्शन पे पड़ेगा। हम ये ये इनको नकार नहीं सकते। पर ओवरऑल सिचुएशन को आप अगर छत्तीसगढ़ में देखेंगी आदिति जी, तो बात यह है कि दो हज़ार तेरह में जो इलेक्शंस वहाँ असेंबली के हुए थे, Congress और BJP के वोट डिफरेंस एक प्रतिशत से भी कम था, वन परसेंट से भी कम था, पॉइंट सेवन फाइव था। तो वो काफ़ी क्लोज कंटेस्ट था। उस उसके बाद जाके BJP को उनचास सीट्स मिली थी नब्बे में से और Congress को उनतीस। इस बार एक नया फैक्टर है, वो नया फैक्टर है अजीत जोगी और मायावती जी के गठबंधन का, और वो कितने सीट में नुकसान पहुंचाएंगे ये देखना पड़ेगा आखिरकार। पर वोटर टर्नआउट इस बार भी छत्तीसगढ़ में जो अभी तक की रिपोर्ट्स आई हैं उसको देखने से लगता है कि काफ़ी हाई रहेगा परसेंटेज।
ठीक,
पर जो दिक्कतें आम जनता जैसे आप दिखा रही हैं महिलाओं को और और को कई पोलिंग स्टेशंस में कि ईवीएम्स खराब हुई हैं, ये ए, एक एक स्टम्बलिंग ब्लॉक और फैक्टर ज़रूर है।
जी जी।
देखना पड़ेगा कि यहाँ पर कितनी जल्दी ये ईवीएम्स ठीक हो जाती हैं।
राधिका खेड़ा, मैं जब इन आज की voting को डिस्कस कर रही हूँ, मैं सिर्फ छत्तीसगढ़ पर कंसंट्रेट नहीं कर रही हूँ, मैं लगातार पांचों स्टेट्स पर कंसंट्रेट कर रही हूँ, उन सब की बात कर रही हूँ। मैं ये कह रही हूँ कि Congress पार्टी जो है, Congress पार्टी के लिए ये डू और डाई टेस्ट है दो हज़ार उन्नीस से पहले, क्योंकि यहीं से आपके हाथ में बार्गेनिंग पावर आएगी अगर आपको एक फ्रंट बनाना है BJP के खिलाफ। भाई इस समय मोदी वर्सेस ऑल है ना ये।
देखिए, महागठबंधन कब बनेगा, क्या बनेगा, वो तो समय तय करेगा। अभी उसके ऊपर चर्चा करना कि क्या होगा, फिलहाल तो अभी तीन चार प्रदेश जिनमें चुनाव है ना, यहाँ पे गठबंधन हुआ। हर प्रदेश और हर देश का जो जब देश का चुनाव आता है उसके आ, समीकरण अलग होते हैं, तब महागठबंधन की शायद जरूरत हो। देखा जाएगा, पहले इन चुनावों का नतीजा आ जाए। और जैसे मैं बार बार दोहरा रही हूँ, हाँ, ये डू और डाई सिचुएशन भाजपा के लिए भी उतनी है, क्योंकि इससे उनका भी सामने नतीजा आएगा कि साढ़े चार साल जो मोदी सरकार सेंटर में रही है, जो देश की जनता को धोखा मिला है, उसका रिजल्ट भी अब आएगा। बहुत चिल्ला चिल्ला के भाजपा के लोग हमेशा से कहते आते हैं, प्रधानमंत्री भी अपने भाषणों में बहुत छप्पन इंच के सीने से कहते हैं कि जी एस टी के बाद भी हम जीत गए, नोटबंदी के बाद भी हम जीत गए, लेकिन वो जो चुनाव आए थे वो बस जी एस टी और नोटबंदी खत्म होने के बाद ही हुए थे। असली उसका इफेक्ट इन चुनावों में दिखेगा, क्योंकि जो छोटे व्यापारियों की कमर को।
रितिका खेड़ा जी, आप तो पहले ही कह रही हैं कि महागठबंधन होगा या नहीं होगा, इसके बारे में आप आ, माफ कीजिएगा राधिका खेड़ा जी, आप ये कह रही हैं कि महागठबंधन आएगा नहीं आएगा ये आपको खुद नहीं पता, लेकिन आपके जो सर्वोच्च लीडर हैं वो तो वैसे ही पहले कह देते हैं कि मैं ही लीडर हूं।
राधिका खेड़ा, प्रिया, राधिका खेड़ा,
आप ये बताइए, आप उनके बात को झुटला रही हैं यहाँ पर सुबह सुबह आप उनके बात ही को तो झुटला रही है ना, कह रही हैं कि महागठबंधन होना और आप कह रही हैं कि पहले रिजल्ट आ जाएगा फिर हम डिसाइड कर लेंगे।
देखिए क्यों नहीं, मैं तो कह रही हूँ राहुल गांधी जी, आपको शायद कुछ कंफ्यूजन है, आपको शायद कुछ कंफ्यूजन है और हार आपको सामने दिखाई देख रही है, इस वजह से कंफ्यूजन आपका लाजमी है।
तो ये कैसी दोस्ती थी जो आपने कर्नाटका के स्टेज से दिखाई थी? आप सिर्फ नतीजों के बेसिस पर अपनी दोस्ती और अपना गठबंधन बनाते हैं।
हमारे लीडर राहुल गांधी जी हैं, हमारे लोगों ने, हमारी पार्टी के कार्यकर्ताओं ने उनको चुना है और वो ही हमारे लीडर है और रहेंगे।
अरे आपने लोगों से जो वादे किए उसमें खरे नहीं उतरते हैं, ठीक बात है, लेकिन आप तो दोस्ती में भी खरे नहीं उतरते, लोग कैसे आप पर विश्वास करेंगे?
आप आप ये बताइए, साढ़े चार साल में आपने क्या वादे पूरे किए?
राधिका खेड़ा, प्रिया शर्मा,
पंद्रह लाख रुपए आपके अकाउंट में आए, नहीं आए।
ठीक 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 ठीक
आपने वादा किया था एक के बदले दस सिर लाएंगे, अभी फिर हमारे दो सैनिक आज घायल हो गए, एक शहीद हो गए, एक के जगह पे दस सर लाएंगे आप, वो नहीं ला पाए।
ठीक ठीक है ठीक है। विवेक जी कुछ कहना चाह रहे हैं, ठीक है
जी।
क्या कमाल की
ठीक है।
आपके
बातें कर रही है, अपनी विफलताओं
प्रिया
आपके अकाउंट में
छुपाने के लिए
शर्मा, राधिका
पंद्रह नहीं
बार बार।
खेड़ा,
हमारे लीडर
नहीं नहीं बस आप
नहीं आप प्लीज बाद
राहुल गांधी जी
आप बस मुझे
में काउंटर कीजिएगा, मेरी मेरी ड्यूटी है,
हैं और उन्हीं के नेतृत्व में हम चुनाव
बस
सब पैनलिस्ट को मौका मिले यहाँ पर।
लड़ेंगे और वो ही हमारे लीडर
नहीं नहीं इस बात का जवाब
राधिका खेड़ा जी
हैं और चेहरा है,
जरूर बनता है। पंद्रह लाख
ठीक है, तो टेन सेकंड्स में
उसको कोई चेंज
आपके
दे दीजिए,
नहीं है।
अकाउंट में नहीं आए, लेकिन बहुत गरीबों को बहुत कुछ मिला हुआ है।
टेन सेकंड्स में दे दीजिए।
गैस कनेक्शन मिल गया भाई, वो आज तक आपने सोचा नहीं था। घर घर बिजली
ठीक है
हाँ, और आप गैस
पहुंचा दी गई,
ठीक है,
कनेक्शन जो
आज तक आपने नहीं सोचा।
इसीलिए इसीलिए
दोबारा कभी भरा
आठ
प्रिया शर्मा,
नहीं, थोड़ा अपना ज्ञान और पढ़ाई पुख्ता
हजार से पिचासी हजार करोड़ तक का
इसीलिए प्रिया
करके आइएगा
हमने हमने
शर्मा ये जो
और
सारा कुछ बजट किया
सेंट्रल,
देख के आइए, जिस
हुआ है।
प्रिया
आप बताइए
उज्ज्वला योजना की आप बात करती हैं
शर्मा, राधिका खेड़ा,
इसका ब्यौरा आप दे सकते हैं?
दोबारा वो सिलेंडर भरे नहीं है।
प्रिया शर्मा, राधिका खेड़ा, प्लीज मैं आवाज ऊंची नहीं करना चाहती सुबह सुबह, प्लीज दोनों सुनिए मेरी बात।
जो आप जो लोग हैं जो सड़कों में मर गए और प्रधानमंत्री जी जाके जापान में तालियां बजा रहे थे, याद दिलाना की जरूरत है।
प्रिया शर्मा, प्रिया शर्मा, इसीलिए कहा जा रहा है ना कि केंद्र सरकार की जो पॉलिसीज हैं या जो योजनाएं आई हैं उस पर भी ये मतदान है, उस पर भी ये संकेत होगा कि सेंट्रल गवर्नमेंट की पॉलिसीज को कितना एक्सेप्ट किया है जनता ने। ये मेरा कमेंट है, मेरा सवाल नहीं है।
असल में Congress की हालत
एक सेकंड, विवेक श्रीवास्तव कुछ कहना चाह रहे हैं, उनकी बात भी सुन लेते हैं। जी
एक मिनट, आप आप आपने गठबंधन की बात करी थी, आपने गठबंधन politics की बात करी थी, तो हम उसी पर चर्चा करें। टी डी पी चंद्रबाबू नायडू अलग हो चुके हैं, शिवसेना BJP से ही कंपटीशन कर रही है हिंदुत्व के वोट्स के ऊपर। नीतीश कुमार फिर से फीलर्स भेज रहे हैं अलग होने के लिए। ये आज की सच्चाइयां हैं। गठबंधन दोनों तरफ हैं और ये रिपीट नहीं होगा कि एक पूर्ण मेजॉरिटी मोदी को मिलेगी। तो ये एंटी BJP जो गठबंधन है वो स्ट्रॉन्गर और सेक्युलर है, it is more consolidated. ये आपस में लड़ेंगे। नायडू साहब हट गए हैं, नीतीश साहब भी देखना आप
ठीक है,
ये आपकी परिभाषा के अनुसार सेक्युलर है विवेक साहब, ये आपकी परिभाषा के अनुसार
हटेंगे। और जहां तक शिवसेना, शिवसेना आप ही के चैनल पे
ठीक, प्रिया
सेक्युलर है,
नहीं, हम सेक्युलर हैं, हम तो इनके एंटी
शर्मा
भारत भारत की परिभाषा के अनुसार नहीं है।
हैं। सेक्युलर का मतलब होता है सभी धर्म सभी जाति बराबर। हम इंडियन नेशनलिज्म में
ठीक है ठीक है,
तो
बिलीव करते
शांतनु
आप ये कहना
हैं,
गुप्ता का कमेंट ले लेते
चाहते हैं जिन लोगों
भाजपा हिंदू
हैं,
ने भाजपा के लिए
नेशनलिज्म में बिलीव करता है, ये
शांतनु
वोट किया था वो
फर्क है।
गुप्ता का कमेंट लेते हैं।
सिर्फ एकमात्र एक समुदाय के थे? आप ये कहना चाहते हैं, आप बिलिटल
प्रिया शर्मा, प्रिया शर्मा,
जिन लोगों ने भाजपा के लिए पिछली बार छत्तीस, let me complete let me complete let me complete जिन लोगों ने भाजपा के लिए छत्तीसगढ़ में धार्मिक संस्थानों ने भी वोट किया था, let me speak, जिन्होंने जिन धार्मिक संस्थानों ने, मैंने सतनामी समाज का आपको मेंशन किया,
करना चाहते हैं जनता को जिसने वोट किया था भाजपा के लिए? यस यस प्लीज।
विवेक श्रीवास्तव, विवेक श्रीवास्तव, ठीक है ठीक है, हो गया आपका point, हो गया सर, हो गया आपका पॉइंट।
धार्मिक संस्थान थी, बहुत लंबे समय तक Raman Singh के लिए उन्होंने वोट किया। इस बार they are out, they are no longer with
कर्नाटका का आप
प्रिया
B J P.
ब्यौरा दे दीजिए, कर्नाटका का ब्यौरा दे दीजिए।
शर्मा, प्रिया शर्मा, मैं यहां पर इन पांच स्टेट्स को लेकर इलेक्शन कर रही हूं। Priya Sharma please, you guys need to respect every panelist, please. We live in democracy, right? We believe in democracy. ध्यान से। रामचंद्रन साहब, क्लोजिंग कमेंट आपसे मांग रही हूं, पॉलिटिकल एनालिस्ट भी हैं आप सर।
जी।
इलेक्शंस को लेकर लगातार बात हो रही है, ये जो आज voting है सर, मैं पांचों स्टेट्स की बात कर रही हूं, मैं जो पॉइंट मैं प्रिया के सामने रख रही थी, कहीं ना कहीं ये मतदान केंद्र की जो पॉलिसीज है उस पर भी है।
नहीं देखिए, मेरे ख्याल में बिल्कुल सही है, ये नकारा नहीं जा सकता। सेंटर की जो पॉलिसीज़ हैं उस पर भी एक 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 टेस्ट है ये। और छत्तीसगढ़ की अगर स्पेसिफिकली बात करें तो छत्तीसगढ़ में एक नया सिचुएशन डेवलप हुआ है, जोगी और बी एस पी के जो गठबंधन बना है। तो ओवरऑल सिचुएशन में अगर देखेंगे आप तो एंटी इनकम्बेंसी ज़रूर है और उभर के आ रही है। कुछ लोगों ने ओपनली आके ज़रूर कहा है कि हम ये सरकार, Raman Singh साहब की सरकार को बदलना चाहते हैं।
ठीक सर,
तो ये एंटी इनकम्बेंसी का एक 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 छोटा सा दृश्य है, पर अब देखना पड़ेगा क्योंकि ये जो इलेक्शन बहत्तर सीट्स के हो रही हैं ये ये अपने आप में बहुत महत्व रखते हैं।
ठीक ठीक ठीक,
तो आखिरकार ये डिसाइड करेगा कि क्या BJP वहां पर एक और बार जीत के आएगी कि नहीं आएगी।
बिल्कुल ना, ठीक और ना, बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक। और ये सिर्फ छत्तीसगढ़ नहीं, मध्य प्रदेश हो, राजस्थान हो, ये जो हिंदी हार्टलैंड है ये डिसाइड करेगा दो हज़ार उन्नीस की दशा और दिशा किस तरफ लेकर जाएगी। शांतनु गुप्ता, जल्दी से, आप हाथ उठा रहे थे, बीस सेकंड्स में दे सकती हूँ, उसके बाद मुझे ब्रेक के लिए जाना है, जल्दी से।
जी बिल्कुल बिल्कुल अदिति अदिति इसमें तीन चीज़ें देखी जाएंगी कि अगर जिस तरह से voting परसेंटेज बढ़ रही है, ये एक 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 नकारा गया है नक्सलवाद को। दूसरा इतना देखा जाएगा कि महागठबंधन जो यहाँ पे फेल हुआ आगे आगे होगा नहीं होगा। तीसरी चीज देखी जाएगी कि जो इनकम्बेंसी, एंटी इनकम्बेंसी है, वो सच में एक फैक्टर होगा नहीं होगा। अगर आप अच्छे से सरकारें चलाएं तो आप फिर से सरकार में आ सकते हैं, केवल एंटी इनकम्बेंसी फैक्टर है या नहीं है, वो ये तीन चीजें I think चुनाव में कसौटी पर रखी जाएंगी।
ठीक ठीक है, बिल्कुल। आप सभी को यहाँ पर रोक रही हूँ, बहुत बहुत शुक्रिया आप आए। और जैसा कि शुरुआत में ही मैंने कहा था, दो हज़ार अठारह का जनादेश दो हज़ार उन्नीस के लिए क्या संदेश लेकर आएगा, इस पर ये बड़ी कवरेज Zee News पर आप पूरे दिन देखेंगे।